Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 12 January 2021। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा पहला आर्टिकल जगन्नाथ टेम्पल के बारे में है। हाल ही में श्री जगन्नाथ टेम्पल एडमिनिस्ट्रेशन ने यह अनाउंस किया कि अब श्री जगन्नाथ टेम्पल में एंटर करने के लिए किसी इंडिविजुअल को 21 January के बाद कोविड नाइन्टीन निगेटिव रिपोर्ट नहीं दिखानी पड़ेगी, जो कि अभी तक दिखानी पड़ रही थी फॉर सिक्योरिटी पर्पसेस, ताकि ये जो पेंडेमिक है या जो वायरस है हम उसके स्प्रेड को रोक सकें, कंटेन कर सकें। तो अब आइए बात करते हैं इस टेम्पल के बारे में। इस टेम्पल के इतिहास पर चर्चा करते हैं। इस टेम्पल के बारे में मान्यता यह है कि इसे ट्वेल्थ सेंचुरी में ईस्टर्न गंग डायनेस्टी के जो राजा थे अनंतवर्मन शोधगंग देव, उनके द्वारा बनवाया गया था। ये जो राजा थे, या हम बात कर रहे हैं पार्टिकुलरली ईस्टर्न गंग डायनेस्टी के बारे में, इसने कलिंगा का जो रीजन था उस पर शासन किया था फिफ्थ सेंचुरी से लेकर फिफ्टींथ सेंचुरी के बीच में। कलिंगा का जो रीजन है वो वर्तमान के उड़ीसा का रीजन है, हालाँकि इसमें कुछ हिस्सा छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश का भी इंक्लूड हो जाता है। जगन्नाथपुरी टेम्पल के बारे में बात करें तो इसे यमनिका तीर्थ भी कहा जाता है। यमनिका तीर्थ का मतलब इसमें देखिए हिंदू बिलीफ है, यम जिन्हें मृत्यु का देवता कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि पुरी मंदिर में जाकर जब आप दर्शन कर लेते हैं ईश्वर का, तो उसके बाद जो मृत्यु होती है वो टल जाती है लॉर्ड जगन्नाथ की कृपा से, उनकी प्रेजेंस के प्रभाव से। ये जो टेम्पल है इसे व्हाइट पगोडा भी कहा जाता है और भारत में जो चार धाम की यात्रा या पिलग्रिमेज किया जाता है ये उसका एक हिस्सा भी है। चार धाम में जो चार साइट्स या तीर्थ स्थल आते हैं वो हैं बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम। सो पुरी का Jagannath temple is one of them. Features की बात करें तो देखिए इसमें चार गेट्स हैं। जो पहला गेट है उसे सिंह द्वार कहा जाता है, जहां पर आपको जो दो शेर हैं वो झुके हुए देखेंगे। जो सदर्न गेट है उसे अश्वद्वार कहा जाता है। वेस्टर्न गेट को व्याघ्र द्वार कहा जाता है, मतलब बाघ हैं आपको वहां पर मिलेंगे। और जो नदर्न गेट है उसे हस्ती द्वार कहा जाता है। इस टेम्पल के एंट्री गेट पर आपको एक पिलर मिलेगा जिसे अरुण स्तंभ या सन पिलर कहा जाता है। ओरिजिनली ये कोणार्क के सन टेम्पल का पार्ट हुआ करता था। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो वेनेडियम के बारे में है। वेनेडियम जिसके बारे में हम सभी लोग बहुत कम जानते हैं, हालाँकि इसका इस्तेमाल कई प्रकार से कई तरीके की इंडस्ट्रीज में किया जाता रहा है बहुत लंबे समय से और अभी भी किया जाता है। इसके फ्यूचर यूज पर भी कई तरीके के स्पेकुलेशंस और रिसर्चेस वगैरह चलती रहती हैं। अभी ये न्यूज़ में क्यों है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने अभी अरुणाचल प्रदेश को वेनेडियम मैप में रख दिया। मैप में इंस्टॉल करने के बाद हम समझ जाते हैं कि यहाँ पर इस लोकेशन पे ये चीज़ मिलती है। तो मैप में ये दिखाया गया है कि अरुणाचल प्रदेश में वेनेडियम मिलता है।
क्योंकि हाल फिलहाल में जो एक्सप्लोरेशंस हुए उसके दौरान जियोलॉजिस्ट का ये मानना है कि हमें बहुत ही जल्दी वेनेडियम का जो डिपॉजिट है वो अरुणाचल प्रदेश के इन इलाकों में मिल जाएगा, जिस पर संभावना एकदम बन चुकी है। वेनेडियम की बात करें तो ये केमिकल एलिमेंट है जिसका सिंबल वी होता है और एटॉमिक नंबर में ये 23 पर आता है। ये काफी हार्ड और सिल्वरी ग्रे होता है, मतलब चमकदार होता है सिल्वर की तरह और थोड़ा सा ग्रेइश कलर होता है, काफी लचीला होता है और एक प्रकार का ट्रांजिशन मेटल है। एलिमेंटल मेटल जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं ये नेचर में बहुत रेयरली पाया जाता है। इनफैक्ट ये स्लैग का बाई प्रोडक्ट होता है। स्लैग यानी कि धातुमल। किस प्रकार का धातुमल? आयरन ओर, ऐसा आयरन ओर जो कि वेंडिफेरस हो, वेंडिफेरस मैग्नेटाइट ओर्स जिसे आप आयरन ओर बोलते हैं, मतलब ऐसा आयरन ओर जिसमें वेनेडियम होता है। जब हम आयरन निकाल लेते हैं तो उसका जो स्लैग होता है, धातुमल होता है, उसमें हमें वेनेडियम मिलता है, जिससे हम एक्सट्रैक्ट करके वेरियस तरीके से इस्तेमाल किया, कर सकते हैं। अब इसका इस्तेमाल क्या होता है? जो वेनेडियम अलॉयज होते हैं वो काफी ड्यूरेबल होते हैं, एक्सट्रीम टेम्परेचर को बियर कर सकते हैं। मतलब अगर आप किसी धातु में वेनेडियम को मिक्स कर रहे हैं तो उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाएगी, वो एनवायरनमेंट को अच्छी तरीके से सस्टेन कर पाएगा उस एनवायरनमेंट में, और वो कोरोजन रेजिस्टेंट भी बन जाएगा, यानी कि अब उस पर जंग नहीं लगेगी। वेनेडियम एक हाई वैल्यू मेटल है जो स्टील या टाइटेनियम की स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देता है, इसीलिए बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज में हाई जो वैल्यू कैपिटल्स होते हैं उन्हें बनाने के लिए वेनेडियम का इस्तेमाल किया जाता है। ये फ्यूल इफिशियंसी को भी बढ़ा देता है ऑटोमोटिव और एविएशन इंडस्ट्रीज में। क्यों? High strength to weight ratio के वजह से आप वेनेडियम को मिक्स करने के बाद स्टील की स्ट्रेंथ को बहुत बढ़ा सकते हैं। अब इसमें होगा ये कि अगर आप कोई व्हीकल बना रहे हैं जिसमें सिर्फ नॉर्मल स्टील का इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो ज्यादा भारी बनेगा और मजबूत बनाने के लिए आपको उसका वेट बढ़ाना पड़ेगा। वेट बढ़ेगा, भारी इंजन लगाना पड़ेगा, ज्यादा फ्यूल खर्च होगा। अगर आप वेनेडियम मिक्स कर सकते हैं तो वो स्ट्रेंथ आप कम वेट में भी अचीव कर सकते हैं, जिससे फ्यूल कम इस्तेमाल होगा। तो इससे ये Environment को भी लाभ पहुंचा देता है। वेनेडियम रेडॉक्स बैटरीज जो अभी काफी तेजी से डेवलप की जा रही हैं, ये बहुत ही जल्दी रिप्लेस कर देंगी लिथियम आयन बैटरीज को, जिनका इस्तेमाल अभी हम किया करते हैं। इसमें वेनेडियम का इस्तेमाल किया जाता है। वेनेडियम इकोलॉजिकली भी क्लीन है क्योंकि ये पोल्यूशन कम फैलाता है। कुछ और बात करते हैं। वेनेडियम का जो लार्जेस्ट डिपॉजिट दुनिया में पाया जाता है दैट इज इन चाइना. उसके बाद नंबर रशिया और साउथ अफ्रीका का आता है। India काफी बड़ा कंज्यूमर है वेनेडियम का, लेकिन हम इसके प्राइमरी प्रोड्यूसर नहीं है, हमारे यहाँ ज्यादा मिलता नहीं है, लेकिन इस्तेमाल हम बहुत करते हैं। 2017 के डेटा के मुताबिक 84,000 टन वेनेडियम जो प्रोड्यूस किया गया पूरी दुनिया में, उसका 4% तो अकेले India ने कंज्यूम कर लिया। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ये बताता है कि वेनेडियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हमें मिला है, दैट इज प्रॉमिसिंग. ये हमें मिला है देपो और तमांग एरिया जो पापुम परे डिस्ट्रिक्ट का है अरुणाचल प्रदेश में, वहां। इससे India में जो इस बैटरी की हम बात कर रहे हैं वेनेडियम रेडॉक्स बैटरीज, इसके डेवलपमेंट में मदद मिलेगी और हमारी हैवी इंडस्ट्रीज को भी काफी फायदा होगा। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो शगुन राइस टेक्निक के बारे में है, जिसे आप ब्रीफ में एसआरटी बोल सकते हैं।
सगुन राइस टेक्निक के बारे में अभी हाल फिलहाल में ये कहा गया कि ये पंजाब और हरियाणा में जो स्टबल बर्निंग की जाती है, फसल को काटने के बाद जो उसका कुछ हिस्सा नीचे का बचा रह जाता है उसे किसान जला दिया करते हैं ताकि वो अगली फसल उगा सकें खेत में टिलिंग करने के बाद। लेकिन सगुन राइस टेक्निक में उस स्टबल बर्निंग की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सपोज करिए कि आपने एक फसल उगाई है, आपने उसका एक हिस्सा हार्वेस्ट कर लिया, नीचे का हिस्सा खेत में बचा हुआ है। अब अगली फसल उगाने के लिए आपको इसे जलाना होगा ताकि आप खेत की जुताई करके अगली फसल लगा सकें। लेकिन सगुन राइस टेक्निक में ऐसा नहीं किया जाता। हम इस डंठल को छूते ही नहीं हैं। इसके बीच का जो गैप का एरिया है, हम यहाँ पर थोड़ी बहुत एक टिलिंग करते हैं, थोड़ा सा खोदते हैं उसे, उसमें सीड या फिर प्लांट जो भी हमें लगाना है उसके साथ फर्टिलाइजर डाल देते हैं और हम उसे ही वापस से ग्रो करवाते हैं, पानी वगैरह भरते रहते हैं। इसमें हमें खेत को प्लाउ नहीं करना होता, तो इसके लिए हमें इस जो स्टबल है उसे काटना भी नहीं पड़ता, पोल्यूशन कम होगा। S R T iron pharma tool facilities, ये इस तरीके से क्रॉप को प्लांट करने की टेक्निक को इवेल्युएट करते हैं या प्री डिटरमाइन कर देते हैं कि इस डिस्टेंस पे आप इस क्रॉप को उगाइए, पर यूनिट एरिया के हिसाब से आपको अच्छी फसल मिलेगी। इसके काफ़ी सारे फायदे भी हैं। देखिए, इसमें रूट्स को काटना नहीं पड़ता, धीमे धीमे ये रूट्स पानी से सड़ जाते हैं और खाद की तरह काम करते हैं। इसमें प्लॉइंग, पडलिंग या फिर होइंग कुछ नहीं करना पड़ता, उसमें खोदना भी नहीं पड़ता मिट्टी को। ये बाकी फसलों की तुलना में 8 से 10 दिन पहले तैयार हो जाती है। इसमें देखिए आपकी कॉस्ट काफ़ी कम हो जाएगी क्योंकि ये जो प्लॉइंग टिलिंग में जो खर्चा आता है वो नहीं आएगा। तो कई सारे फायदे हैं इस सगुन राइस टेक्निक के। इसका इस्तेमाल धीमे धीमे कोशिश की जाएगी कि प्रमोट किया जाए India के अन्य हिस्सों में भी और अदर क्रॉप्स के लिए भी, जिसके लिए भी ये पॉसिबल है। अगला जो आर्टिकल है वो थाउजेंड आइलैंड्स के बारे में है। तो सबसे पहले तो थाउजेंड आइलैंड्स में कितने आइलैंड हैं? 1000 नहीं, इसमें 110 आइलैंड्स हैं। न्यूज़ में ये इसलिए रहा बिकॉज अभी 9 January 2021 को बोइंग 737-500 PKCLC, ये एक फ्लाइट थी, फ्लाइट 182, ये मिस हो गई। बाद में पता चला कि इसका जो मलबा है वो हमें जकार्ता से कुछ दूरी पर थाउजेंड आइलैंड्स के पास मिला, जहां पर जहां पर ये फ्लाइट क्रैश कर जाती है और बहुत ही अनफॉर्चुनेट तरीके से 62 लोग अपनी जान गंवा देते हैं। देखिए, ये है इंडोनेशिया और यहाँ पर है जकार्ता। जकार्ता के बिल्कुल नॉर्थ में यहाँ पर आपको ये पुलाऊ सेरिबू मिलेगा, जो कि एक प्रकार का डिस्ट्रिक्ट है जो इन 110 आइलैंड्स को मिलाकर बनता है। इन्हें कंबाइंडली थाउजेंड आइलैंड्स कहा जाता है। ये देखिए एक डिस्ट्रिक्ट है जिसे Pulau Seribu national marine park भी कहा जाता है।
ये जो आइलैंड था ये वॉल्केनिक एक्टिविटीज से बना था, लेकिन बाद में जब टेक्टोनिक प्लेट मूवमेंट होता है तो ये कंसोलिडेट हो जाता है और ग्रुप ऑफ स्मॉल आइलैंड्स में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, जो अभी इंडोनेशिया के डोमेन में है, इंडोनेशिया के अंडर में है। अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तो वो ईरी सिल्क के बारे में है। आसाम की सरकार ने अभी खादी शर्ट, ईरी शॉल और ईरी स्टोल जो ग्रेड फोर एम्प्लॉयज़ हैं उनको फेज्ड मैनर में देने का प्लान बनाया है। ये इसलिए दिया जा रहा है ताकि हम महात्मा गांधी जी को एक श्रद्धांजलि दे सके, उन्होंने जो खादी के लिए मूवमेंट चलाया India में उस पर्पज से। देखिए जो ईरी सिल्क है वो सामिया रिशनी कैटरपिलर से हमें मिलता है, जो कि एक प्रकार का सिल्क प्रोड्यूसिंग कैटरपिलर है, जो रेशम के कीड़े होते हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं। ये नॉर्थ ईस्टर्न India, चाइना और जापान के कुछ हिस्सों में, चाइना के कुछ हिस्सों और जापान में मिलता है। जो ईरी नाम है ये एसमीज वर्ड एरा से निकला हुआ है, जिसका मतलब होता है कैस्टर यानी कि रेड़ी। चूंकि ये जो सिल्क वॉर्म होता है वो कैस्टर के प्लांट्स पर ही रहता है। कैस्टर रेड़ी का पौधा होता है जिसके जो बीजों से ऑयल निकलता है, तो उसी पर फीड करता है, इसीलिए इसे ईरी कहा जाता है। ठीक है, जो एरी सिल्क है उसे एंडी या फिर एरेंडी भी कहा जाता है India में। ये एक वूली वाइट सिल्क है जिसे फैब्रिक ऑफ पीस के नाम से भी जाना जाता है, बिकॉज सिल्क वॉर्म को मारा नहीं जाता उससे सिल्क लेने के लिए। यहाँ पर इसीलिए इस सिल्क को अहिंसा सिल्क कहा जाता है। इसमें जो मॉथ्स होते हैं, जो कीट होते हैं, रेशम के कीड़े होते हैं, जब वो कुकून को छोड़ देते हैं उसके बाद हम उसमें से रेशम एक्सट्रैक्ट करते हैं, उन्हें मारकर रेशम एक्सट्रैक्ट नहीं किया जाता। दैट्स वाई इसे फैब्रिक ऑफ पीस भी कहा जाता है। यहाँ पर देखिए India जो है वो एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर सभी पांच मेजर टाइप्स ऑफ सिल्क को प्रोड्यूस किया जाता है। India में इन्हें दो पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया है, मलबरी सिल्क जो कि केवल कर्नाटका में होता है और नॉन मलबरी सिल्क जिसके आपको चार टाइप्स मिलेंगे। टेम्परेट तुसार सिल्क ये महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, आंध्र प्रदेश में मिलेगा। देन ट्रॉपिकल तुसार सिल्क ये आपको हिमालयन बेल्ट में मिल जाएगा, मणिपुर, आसाम, मेघालय में। मूगा सिल्क आसाम में मिलेगा। ईरी सिल्क भी आपको असम, उड़ीसा और बिहार में मिल जाएगा। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो मुकुंदपुरा मेटेरॉइड के बारे में है। अभी हाल ही में एक मेटेरॉइड मुकुंदपुरा विलेज में गिरा जयपुर के, और उसी गांव के नाम पर इसका नाम मुकुंदपुरा मेटेरॉइड रख दिया गया। जो मेटेरॉइड है इसे मुकुंदपुरा सी एम टू नाम दिया गया है। ये एक कार्बोनेसियस कॉन्ड्राइट है। देखिए कॉन्ड्राइट जो होते हैं वो ऐसे मेटेरॉइड्स होते हैं जिसमें सिलिकेट के ड्रॉपलेट्स हमें मिलते हैं। तो जो मुकुंदपुरा में मेटेरॉइड हमें मिला है वो मुकुंदपुरा कॉन्ड्राइट कहा जा रहा है, जो कि फिफ्थ कार्बोनेसियस मेटेरॉइड है जो India में गिरा है, जहां तक हमारी जानकारी है। जो कार्बोनेशियस कॉन्ड्राइट होते हैं वो सिमिलर होते हैं कॉम्पोजिशन में, जो सन का कॉम्पोजिशन है, जो सूर्य का कॉम्पोजिशन है, बिल्कुल वही कॉम्पोजिशन आपको ऐसे मेटेरॉइड्स का मिलता है।
अगर हम मेट्रॉइड्स के क्लासिफिकेशन की बात करें तो तीन टाइप्स होते हैं। स्टोनी, जिसमें सिलिकेट होता है, आयरन जिसमें फेरस और निकल का अलॉय मिलेगा आपको, देन स्टोनी आयरन जिसमें सिलिकेट भी होता है और आयरन के अलॉयज भी होते हैं। जो मुकुंदपुरा सी एम टू हमें मिला है ये एक स्टोनी मेट्रॉइड है जिसे काफी पुराना प्रिमिटिव माना जाता है। ऐसा माना जाता है जब ब्रह्मांड का निर्माण हो रहा था तो उस समय पत्थर के जो टुकड़े बने थे वो इस प्रकार के मेट्रॉइड्स हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंस क्या होती है? मेट्रॉइड्स के जरिए सोलर सिस्टम की हिस्ट्री को स्टडी कर पाते हैं हम। सन और प्लैनेट्स आज किस प्रकार से इवॉल्व होकर आए इसके बारे में जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं। मेट्रॉइड्स धरती पर आते हैं तो कैसे प्रभावित करते हैं, ये काफ़ी वोलाटाइल होते हैं, इनमें कई सारे मिनरल्स होते हैं, तो इसके बारे में हम स्टडी कर लेते हैं कि फ्यूचर में अगर हमें कभी दूर दराज के ग्रहों पर ट्रेवल करने का मौका मिलेगा तो हम आसानी से अपनी प्लानिंग कर पाएंगे। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो के शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी के बारे में है। अभी हाल ही में कोविड को लेकर के शेप्ड रिकवरी की बात कही गई पूरी दुनिया में इंक्लूडिंग India कि के शेप्ड रिकवरी होगी। अब के शेप्ड रिकवरी का मतलब क्या होता है? देखिए, रिकवरी जब पेंडेमिक आता है या फिर कोई भी इकोनॉमिक लॉस हो किसी भी वजह से, तो पूरी इकोनॉमी एक बार बिल्कुल डाउन चली जाती है। अब रिकवरी के कई सारे तरीके हो सकते हैं। एक हो सकती है वी शेप रिकवरी, मतलब इकोनॉमी बिल्कुल नीचे गई और तेजी से रिकवर कर गई, अच्छी बात है। दूसरी होती है एल शेप्ड रिकवरी, मतलब इकोनॉमी तेजी से नीचे गई और नीचे ही रह गई, ऊपर उठ नहीं पाई। इन दोनों के बीच की जो रिकवरी होती है उसे आप के शेप्ड रिकवरी कह सकते हैं। इसमें होता यह है कि एक हिस्सा तो रिकवर करने लग जाता है, उसे काफी फायदा हो जाता है, लेकिन दूसरा हिस्सा Society का वो नीचे चला जाता है, उसे फायदा नहीं होता। मतलब यहां पर पूरी इकोनॉमिक रिकवरी नहीं हो रही है, जैसे इसमें तो पूरी हो जा रही है, इसमें बिल्कुल नहीं हो रही है, इसमें पूरी नहीं हो रही, आधी हो रही है। कुछ हिस्सों को फायदा होगा समाज के या एंटरप्राइजेस के, कुछ हिस्सों को नहीं होगा। ऐसा ही कोविड के सीन में हो रहा है। यहाँ पर अलग-अलग सेक्टर्स हैं, कुछ सेक्टर्स को काफी ज्यादा फायदा हुआ और वो काफी तेजी से ऊपर गए, जबकि कुछ को नहीं हो रहा है, वो रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, वो अभी भी लॉस फेस कर रहे हैं। अब देखिए, पिरामिड में जो फैमिलीज या जो लोग ऊपर हैं उनको तो फायदा हुआ, मतलब उनके पास अच्छी सेविंग्स थी। जब बैंक्स में पैसे डिपॉजिट होना कम हो गए तो उन्होंने सेविंग रेट्स को बढ़ाया, तो इन्हें फायदा हुआ, इनका जो अमाउंट है वो प्रोटेक्टेड है। लेकिन जो निचले स्ट्रेटा में है उन्हें काफ़ी लॉस हुआ, बिकॉज वो अपनी इनकम का एक बहुत बड़ा हिस्सा कंज्यूम कर लेते हैं। उनकी जॉब चली गई, उनके लिए जो इकोनॉमिक पॉसिबिलिटीज़ थी या अपॉर्चुनिटीज़ थी वो भी कम हो गई हैं, तो उन्हें काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो आप समझ गए कि के शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी का क्या मतलब होता है। जो अगला आर्टिकल है वो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल या गोल्डन डायगोनल, डायगोनल सेक्शन के बारे में है। अभी हाल ही में इंडियन रेलवे ने ये कहा कि जो मैक्सिमम स्पीड होगी गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में वो 130 किलोमीटर पर आवर होगी 1280 किलोमीटर की लेंथ में, जो टोटल 1612 किलोमीटर की लेंथ है उसमें।
गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं, ये India के चार बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशंस को लिंक करता है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। 2001 में स्टार्ट किया गया था इसे और 2012 में कंप्लीट किया गया। एक्चुअली में 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था बड़े-बड़े नेशनल हाईवेज के लिए, bigger national highway development project. उसी के फेज वन के तहत गोल्डन क्वाड्रिलेटरल को बनाने की बात की गई और ये जिम्मेदारी एनएचएआई यानी कि national highways authority of India को सौंप दी गई। इससे काफी फायदा होगा फार्मर्स को, जो इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज हैं उनको, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो कनेक्टिविटी है वो काफी बढ़िया हो जाएगी और जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बेहतर होगा। जो हमारा अगला पार्ट है इसमें आपको कुछ स्टेटमेंट्स के ट्रू एंड फॉल्स बताने हैं। K shape curve in economy, यहाँ पर रिसेशन के बाद होता है ये, जहाँ पर यूनिफॉर्म रिकवरी देखी जाती है सभी सेक्टर्स में, इंडस्ट्रीज में, ग्रुप ऑफ पीपल में। वेनेडियम, ये हाई वैल्यू मेटल है जिसका इस्तेमाल hydrogenated oils and trans fat को बनाने में किया जाता है। India का जो सिल्क प्रोडक्शन है उसमें एरी सिल्क आसाम का अहिंसा सिल्क के नाम से जाना जाता है क्योंकि यहाँ पे सिल्क वॉर्म को मारा नहीं जाता। जगन्नाथ टेम्पल, इसे ट्वेल्थ सेंचुरी में राजा अनंतवर्मन चोडगंग देव ने, जो कि ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, उन्होंने बनवाया। शगुन राइस टेक्निक, ये एक जीरो टिल टेक्निक है, एक यूनिक कंजर्वेशन एग्रीकल्चर टेक्निक है। इस पूरे सेशन की पीडीएफ आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल मिलेगी, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस सेशन में यहीं पे रुकेंगे। Thank you very much.